नमस्कार, कक्षा आठ, एक्सरसाइज तीन पॉइंट एक, प्रश्न नंबर छः का डी भाग हम करने जा रहे हैं। हमारे पास देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच भुजाओं वाला एक पंचभुज है। इसके सभी कोण दिए हुए हैं x x x x x, इसकी सारी भुजाएं बराबर हैं, सारी भुजाएं बराबर हैं, इसीलिए सारे कोण भी बराबर हैं। तो देखिए पंचभुज के कोणों का योग कितना है बच्चों? अभी देखो हमने पिछले क्वेश्चन में किया कोणों का योग, ये पांच भुजाएं थी इसकी, पांचों के कोणों का योग कितना आया था? 540 डिग्री आया था। इसका मतलब पंचभुज के कोणों का योग है 540 डिग्री। और पांचों कोण कितने हैं? X x x x x, यानी x plus x plus x plus x plus x, पांच बार, एक दो तीन चार पांच, इनका जोड़ है 540 डिग्री। X को पांच बार गुना जमा करने पर हमें मिलता है पांच गुना x, यानी पांच एक्स बराबर 540 डिग्री। X किसके बराबर होगा बच्चों? 540, पांच इधर गुना हो रहा है उधर जाके हो जाएगा भाग हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो ये आ गया 540 डिग्री बटा पांच। अब आप इसे भाग कर सकते हो, मैं इसको सीधे ही काट सकता हूँ, ठीक है, इसीलिए मैं इसको यहीं पे काट दूंगा। देखिए कैसे, पांच एकम पांच, उसके बाद है चार, पांच के पहाड़े में चार नहीं आ सकता, छोटा है, इसलिए हम लगाएंगे जीरो। भाग में भी हम ऐसे ही करते हैं, जब छोटा होता है तो हम जीरो लगाकर अगली संख्या उतारते हैं, इसमें भी वैसे ही कर रहे हैं। पांच को पांच से काटा, पांच एकम पांच, अगली संख्या ली हमने चार, लेकिन वो पांच से छोटी है तो हम जीरो लगाएंगे तो अगली भी संख्या ले लेंगे, वो बन गई चालीस। पांच के पहाड़े में चालीस कब आएगा? पांच आठे चालीस। ठीक है, इसका मतलब x का मान हमारे पास कितना आ गया है? X का मान हमारे पास कितना आ गया? 108 डिग्री। X बराबर 108 डिग्री, यही हमें इसमें निकालना था। आशा करता हूं आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आया होगा। यदि इसमें कहीं पे भी आपको कुछ समझ ना आया हो तो आप हमारे इस वीडियो को थोड़ा सा पीछे जाकर दोबारा भी देख सकते हैं। यदि आपको हमारा ये वीडियो और ये प्रश्न अच्छे से समझ आया है तो कृपया मेरे वीडियो को YouTube पर लाइक भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि आप बाकी वीडियोस को भी देख सकें। धन्यवाद।